स्वागत है आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम डिस्कस करेंगे Day 50 daily mains questions के आंसर। तो Day 50 daily questions जो दिए जाते हैं, हमारे मेंस के क्वेश्चन जो दिए जाते हैं वो दर्पण सिविल सर्विसेज द्वारा चलाए जा रहे 75 days daily mains answer writing program के तहत निःशुल्क रूप से चलाए जा रहे हैं, जिसका रिटर्न लिख करके इसका मॉडल आंसर और इसका यूट्यूब में डिस्कशन कराया जाता है, है ना। और इसके अलावा हमारे दो प्रोग्राम और चल रहे हैं, जैसे MPPSC प्री की क्लास भी चलाई जा रही है। MPPSC प्री के 25 क्वेश्चन रोजाना सुबह दिए जाते हैं, सुबह 10 बजे हमारे टेल, telegram channel पर, व्हाट्सएप चैनल पर, इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पर भी दिए जाते हैं। अगर आप इंस्टा में आना चाहते हैं तो सर्च कीजिए दर्पण सिविल सर्विसेज। अगर आप एफ बी पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ भी सर्च करें दर्पण सिविल सर्विसेज भोपाल, है ना, तो वहाँ जाके आप फॉलो कर सकते हैं उसे। और इंस्टा पे आ, हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से आप टेलीग्राम में ज्वाइन हो सकते हैं और वहाँ से आपको इस क्वेश्चन की पीडीएफ और इसके आंसर, मॉडल आंसर जो रोज़ हैंड रिटन प्रदान किए जाते हैं उसके भी आ, सारे आंसर आपको मिल जाएंगे वहाँ से, है ना। तो अब हम स्टार्ट करते हैं Day 50 daily mains questions. पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें क्वेश्चन क्या दिए गए थे, है ना। तो रोज़ाना 9 क्वेश्चन दिए जाते हैं, 9 क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें 3 नंबर के 5 क्वेश्चन होते हैं। तो 3 नंबर के जो 5 क्वेश्चन है पहले हम उसे देखते हैं कि विवाह पहला दिया है, विवाह के प्रकार लिखिए। दूसरा दिया गया है पुंसवन संस्कार। तीसरा है धर्म के 3 महत्व लिखिए। चौथा है कर्म मार्ग एवं पांचवा है गृहस्थ आश्रम। तो ये हमारा होता है 3 मार्कर के क्वेश्चन होते हैं। और इसी प्रकार हमारे 5 मार्क्स के क्वेश्चन दिए गए थे। तो पहला क्वेश्चन दिया गया था, एक मिनट, पहला क्वेश्चन जो दिया गया था कि समाज एवं समुदाय में अंतर स्पष्ट करें। दूसरा क्वेश्चन दिया गया था भारतीय संस्कृति की परंपरागत विशेषताओं का वर्णन करें, है ना, जो परंपरागत विशेषताएं उसका हमें वर्णन करना था। तीसरा क्वेश्चन जो दिया गया सामाजिक समरसता को समझाते हुए इसके घटकों को स्पष्ट करें। सामाजिक समरसता को हमें समझाना है और इसके घटक लिखना है, है ना, स्पष्ट करना है। और 11 मार्क्स का जो एक क्वेश्चन दिया जाता है, दिया गया था, वो सभ्यता एवं संस्कृति को समझाते हुए इसके मध्य अंतर प्रस्तुत करें। सभ्यता और संस्कृति में क्या अंतर है, ये हमें 11 मार्क्स में करने के लिए आया था, है ना। तो इस प्रकार से आज हमारे जो Day 50 है इसके क्वेश्चंस आए हुए थे। तो अब हम चलते हैं इसके आंसर पर। वीडियो शुरू करने से पहले मैं 2-3 चीज़ और बता दूं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं, आपकी पढ़ाई में बेहद मददगार साबित हो सकती हैं। तो पहला है MPPSC प्री की जो है ना क्वेश्चन दिए जाते हैं वो आप डेली सॉल्व कर लें। और दूसरा है ये हम यूट्यूब पर हमारी इकोनॉमिक्स की क्लास चलाई जा रही है जो बिल्कुल से न्यू सिलेबस पर आधारित है, तो उससे आप इकोनॉमिक्स के प्री एवं मेंस दोनों की ही तैयारी कर सकते हैं, दोनों की ही तैयारी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो उन्हें भी आप देखना नहीं भूलें। और इस Day 50 daily mains question answer discussion के पहले भी कई वीडियो आ चुकी हैं, आप हमारे प्ले लिस्ट पर जाएँ, वहाँ सभी लिस्ट लगी होंगी, 3 लिस्ट, तो आप उन्हें विजिट करें और देखें, है ना, और उन्हें वहाँ से पढ़ें ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो पाए, है ना। तो अब हम चलते हैं इसके आंसर पर।
तो ये है हमारे आंसर। पहला जो क्वेश्चन दिया गया था, विवाह के प्रकार लिखिए, है ना। तो विवाह आठ प्रकार के होते हैं, है ना। हमें इस, इतनी स्पेस नहीं थी कि हम उसको लिख दें कि आठ प्रकार के विवाह होते हैं ना। अगर आपके पास स्पेस है तो आप जरूर लिख सकते हैं ना। ब्रह्म विवाह पहला विवाह है ब्रह्म विवाह, दूसरा है दैव विवाह, तीसरा है आर्ष विवाह, चौथा है प्रजापत्य विवाह, आसुर विवाह, गंधर्व विवाह, राक्षस विवाह एवं पैशाच विवाह। ये आठों को आपको रट लेना है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पास तो पूछा गया है कि विवाह विवाह के प्रकार लिखिए, लेकिन कभी कभी ये क्वेश्चन इलेवन मार्क्स में भी आ सकता है और ये क्वेश्चन सिक्स मार्क्स में भी आ सकता है, जिस जिसके अंदर आपको ब्रह्म विवाह के अंदर थोड़ी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी, दैव विवाह के अंदर पूरी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी ना, तो इसे आप इलेवन मार्क्स में भी लिख सकते हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको इसको बिल्कुल रट लेना है, है ना। और दूसरा क्वेश्चन जो दिया गया है पुंसवन संस्कार, है ना। सोलह संस्कार होते हैं हिंदू संस्कृति में, हिंदू जो धर्म है, है ना, उसमें सोलह संस्कार होते हैं, जिसका पुंसवन संस्कार यहाँ पर पूछा गया है। तो गर्भधान से तीसरे, पांचवें एवं छठवें मास में अपना मतलब आयोजन इसका किया जाता है। तीसरे, पांचवें एवं छठवें महीने में इसका आयोजन किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है गर्भस्थ गर्भस्थ शिशु की सुरक्षा हेतु, है ना, जो गर्भ में है उस शिशु की सुरक्षा के लिए यह संस्कार किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है? दंपत्ति द्वारा उचित औषधि का प्रयोग किया जाता है ना, दवाइयों का प्रयोग किया जाता है ताकि स्वस्थ रहे, है ना, वो खुद भी स्वस्थ रहे और गर्भस्थ शिशु भी स्वस्थ रहे, है ना। और जो तीसरा क्वेश्चन हमारा आया था, धर्म के तीन महत्व लिखिए। तो धर्म के, धर्म का पहला महत्व है व्यक्ति के कर्तव्य को निर्धारण में। व्यक्ति के कर्तव्य का निर्धारण हो जाता है कि उसे, उसके कर्तव्य क्या है, अब उसे क्या कर्तव्य करना चाहिए अलग-अलग अवस्था में, है ना। कि बच्चा है तो उसे क्या करना चाहिए, अगर वो युवा अवस्था में है तो उसे क्या करना चाहिए, और फिर वो वृद्धावस्था में क्या करना चाहिए, तो उसके कर्तव्य का निर्धारण होता है। फिर दूसरा है मानसिक संतुष्ट, मानसिक रूप से संतुष्ट रखने में, है ना, मानसिक रूप से संतुष्ट रखने में। तीसरा संघर्षों की मात्रा न्यूनतम करने में, उसमें कुछ नियम कानून बना दिए जाते हैं जिससे हमें हर चीज़ को प्रयोग नहीं करना पड़ता, हमें खुद से ही प्रयोग नहीं करना पड़ता, उसका अनुभव किए बिना ही हम उसको समझ लेते हैं, है ना, जिससे हमारे संघर्ष संघर्ष जो होते हैं वो कम हो जाते हैं, है ना, संघर्ष की मात्रा न्यूनतम करने में। और जो हमारा अगला क्वेश्चन आया था कर्म मार्ग, है ना, अगला क्वेश्चन था कर्म मार्ग। इस मार्ग में व्यक्ति अपने कर्म, निर्धारित कर्मों का उचित रूप से पालन और धर्म के अनुसार आचरण करता है, है ना। तो ये कर्म मार्ग होता है जिसमें व्यक्ति क्या करता है, निर्धारित कर्मों का उचित रूप से पालन करता है और धर्म के अनुसार आचरण करता है। तो ये हमारा होता है कर्म मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया हुआ था गृहस्थ आश्रम। गृहस्थ आश्रम, तो ये किस उम्र के व्यक्ति गृहस्थ आश्रम अपनाते हैं? तो 25 से लेकर 50 वर्ष तक के जो व्यक्ति होते हैं वो गृहस्थ आश्रम, गृहस्थ आश्रम में आते हैं और उसे अपनाते हैं ना। इसमें इसका मेन जो कार्य होता है वो क्या होता है, सांसारिक जीवन जीना होता है, है ना, सांसारिक जीवन जीना होता है। मतलब अब वो आश्रम से आ चुके होते हैं, मतलब वो अपने विद्यालय से जहाँ पहला पहले आश्रम होता था, है ना, वहाँ से आ चुके होते हैं, अब वो सांसारिक जीवन जीने लगते हैं, है ना। अब इसका पुरुषार्थ क्या होता है, अर्थ एवं काम, है ना।
काम करना और उससे अर्थ, अर्थ मतलब होता है पैसे कमाना, है ना, जो भी मुद्रा है, है ना, वो तो उसका पुरुषार्थ होता है अर्थ एवं काम, है ना। तो ये हमारा हो गया गृहस्थ आश्रम। तो ये हमारे होते हैं सिक्स सॉरी थ्री मार्क्स के क्वेश्चन। अब हम चलते हैं सिक्स मार्क्स के जो क्वेश्चन आए हुए थे उसमें सिक्स नहीं सॉरी फाइव मार्क्स के, फाइव मार्क्स के आने लगे हैं, है ना। तो पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, समाज एवं समुदाय में अंतर स्पष्ट करें, है ना, समाज एवं समुदाय में अंतर स्पष्ट करें। तो हम पहले इसका थोड़ा इंट्रो देंगे। जब हम सिक्स फाइव मार्क्स के क्वेश्चन लिखते हैं तो उसमें थोड़ा सा इंट्रो देते हैं और फिर इसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया उसे लिखते हैं ना, बॉडी लिखते हैं। और फिर अगर आपके पास स्पेस बच रही तो आप कंक्लूजन भी लिख सकते हैं, लेकिन वैसे सामान्य प्रवृत्ति में इसमें स्पेस नहीं बचती है तो इसका कंक्लूजन स्किप किया जा सकता है, है ना। इतनी स्पेस नहीं है कि हम कंक्लूजन भी लिखें, तो उसे स्किप किया जा सकता है। और हमारी शब्द सीमा भी पचास शब्द सीमा है, है ना। फाइव मार्क्स के क्वेश्चन को पचास शब्दों में ही लिखना है, तो अगर हम शब्द सीमा अपनी बढ़ाते हैं तो हो सकता है हमारे नंबर काट लिए जाएँ, है ना, तो हम वो नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसे इंट्रो और बॉडी के रूप में लिखा जा सकता है। अगर आपके पास जगह बचती है तो थोड़ा सा लिख दें, वरना कोई ज़रूरी नहीं है, है ना। तो हम पहले इंट्रो लिखेंगे कि व्यक्ति की समा, सामाजिक प्रवृत्ति एवं सामाजिक संबंधों के परिणाम स्वरूप विकसित होने वाले दो प्रमुख समा, समाज एवं समुदाय हैं, है ना। तो समाज एवं समुदाय विकसित होते हैं। जब कभी भी हमें अंतर लिखने को आता है, है ना, तो उसे हम आधार, जैसे हमने लिखा कि हमेशा दो चीज़ों पे अंतर लिखने के लिए आएगा, हो सकता है तीन चीज़ों पे भी आए, चार चीज़ों पे भी आए, जितनी भी चीज़ों पे आए, है ना। तो पहले हम आधार बना लेंगे, है ना, उसका आधार क्या होगा, उसी आधार पर हम जितनी चीज़ें दी हुई हैं उसका हम अंतर लिखते जाएंगे, है ना। इससे क्या होता है, इससे हमारी शब्द सीमा भी कम हो जाती है, मतलब हमें लिखने में भी सहूलियत हो जाती है और ये इसका अंतर भी स्पष्ट रूप से हमें दिखाई देता है, है ना। नहीं तो फिर वो क्या होता है, रिपीटिशन होता है और फिर उतने अच्छे से गुचपुच हो जाता है, थोड़ा स्पेस कम रहती है तो इस वजह से, है ना। तो हम इसका आधार बनाकर लिखते हैं। तो हमने आधार बनाकर जो लिखा है, पहला है अवधारणा, है ना। तो समुदाय है मूर्त मूर्त अवधारणा है और समाज जो है अमूर्त अवधारणा है। मूर्त का मतलब होता है जो दिखाई देता है, है ना, जो है या जो दिखाई दे रहा है, है ना, जिसको हम छू सकते हैं। अमूर्त का मतलब क्या होता है, अमूर्त का मतलब जो दिखाई नहीं दे रहा, सिर्फ विचारों में है, है ना, तो वो वो होता है अमूर्त, है ना। तो समुदाय जो होता है वो मूर्त होता है, है ना, और समाज जो होता है वो अमूर्त होता है। संगठन, संगठन में क्या होगा, समुदाय जो होता है व्यक्तियों का समूह होता है और जो समाज होता है वो सामाजिक संबंधों का जाल होता है, है ना। सामाजिक संबंध जो होते हैं वो विचारों पर टिके होते हैं ना, विचार हमारे रीति रिवाजों पर टिके होते हैं कि समान रीति रिवाज को मनाने वाले लोग जो होते हैं वो एक समुदाय कहलाते हैं ना, सॉरी समाज कहलाता है ना। तो इस तरह वो सामाजिक संबंधों पर का जाल है और ये व्यक्तियों का समूह है, है ना। क्षेत्र, समुदाय का क्षेत्र जो होता है वो सीमित होता है, है ना। समाज के जब अपेक्षा सीमित होता है और समाज जो होता है वो विस्तृत होता है। जैसे कि हमने भारतीय समाज बोल दिया है ना, भारतीय समाज हमने बोल दिया तो भारत के पूरे लोग आ गए, है ना, भारत के पूरे लोग आ गए तो वो एक विस्तृत अवधारणा है। भारतीय समुदाय हम नहीं बोल सकते हैं, है ना। तो जैसा है ना, तो वो विस्तृत अवधारणा है। स्थानीयता, तो इसकी अनिवार्य स्थानीयता होती है, जो समुदाय होता है।
इसकी एक विशेष स्थान होता है इसका, है ना, इसका विशेष स्थान होता है ना, जैसे कि जैसे कि कोरकू समुदाय है ना, ऐसा करके हम बोल सकते हैं कि इसका भी विशेष स्थान है, जैसे बैतूल में ही रहता है ना, बैतूल में ही ज़्यादातर इसका संकेंद्रण है ना, तो हम इस तरह से बोल सकते हैं। और जो समाज होता है इसका अनिवार्य स्थान नहीं होता है, अनिवार्य स्थान नहीं होता मतलब ये कहीं भी जा सकता है ना, तो इसका अनिवार्य स्थानीयता नहीं होती है, है ना। आधार सामुदायिक भावना इसकी होती है, इसका सामुदायिक भावना जो होती है वो आधार होती है, बनने का आधार क्या होता है ना। और जो समाज का होता है वो तर्क एवं बुद्धि इसकी आधार होती है। समाज का क्या आधार होता है, तर्क एवं बुद्धि, है ना। उद्देश्य क्या होता है, समुदाय का जो होता है वो सीमित रहता है, एक समुदाय तक ही रहता है। जो एक अलग समुदाय है उस सिर्फ उसी के लिए रहेगा, लेकिन समाज जो है, समाज में बहुत बड़ा एरिया आ जाता है, इसलिए उसकी उसका उद्देश्य भी क्या हो जाता है, उसका उद्देश्य भी बड़ा हो जाता है, मतलब विस्तृत हो जाता है ना। तो समुदाय का जो उद्देश्य होता है वो सीमित होता है और समाज का जो उद्देश्य होता है वो विस्तृत होता है। तो इस प्रकार से हमारा होता है ये वाला क्वेश्चन, है ना, फाइव मार्क्स का जो आया हुआ था, समाज एवं समुदाय में अंतर स्पष्ट करें, इस प्रकार से हमारा ये वाला क्वेश्चन होता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया था, भारतीय संस्कृति की परंपरागत विशेषताओं का वर्णन करें। हमें भारतीय संस्कृति की परंपरागत विशेषताओं का वर्णन करना है। तो इसमें दिया गया है, इसमें इंट्रो दिया गया है, संस्कृति से संबंधित विशेषताएं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती हैं। जो संस्कृति की हमारी विशेषताएं हैं, है ना, हमारी जो संस्कृति है आज भी चलती जो आ रही है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, है ना, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में गई, फिर दूसरे पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी में गई, तो इस प्रकार से वो पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होकर अभी तक चलती आ रही है, है ना। तो भारतीय संस्कृति इस, इस प्रकार से पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है। तो अब भारतीय संस्कृति की परंपरागत क्या विशेषताएं हैं, परंपरा रूप से हमारी क्या विशेषताएं हैं, क्या हम करते आए हैं, है ना। तो पहला है अध्यात्मवाद, है ना। अध्यात्म को, अध्यात्म को भारतीय जो संस्कृति है उसमें बहुत ज़्यादा माना जाता है ना, अध्यात्म उसकी एक विशेषता है, है ना। दूसरा है कर्तव्य पर बल देना कि किसका क्या कर्तव्य होगा, है ना, जैसे पिता का कर्तव्य क्या है, माता का कर्तव्य क्या है, और एक संतान का क्या कर्तव्य होना चाहिए, है ना, और आज राजा का क्या कर्तव्य होना चाहिए। हालांकि आजकल राजा नहीं होता, लेकिन राजा के कर्तव्य को ही हमारे जो प्रमुख है, राजनीतिक प्रमुख है, उनका कर्तव्य माना गया है, है ना। तो इस प्रकार से ये सब कर्तव्य एक निर्धारित कर दिए जाते हैं ना, कर्तव्यों पर बल देता था। सामूहिकता, कर्मफल में विश्वास, है ना, कर्मफल में विश्वास होता था कि जो हम जैसा हम कर्म करेंगे उसी तरह से हमारा हमको फल मिलेगा, कर्मफल में विश्वास होता था, है ना। सहिष्णु एवं सामंजस्य, सॉरी सहिष्णु एवं सामंजस्य, है ना, हमेशा से ही हमारे देश में अलग-अलग धर्म समुदाय के लोग रहते आए हैं, इसलिए उन उनके बीच सहिष्णुता और सामंजस्य है, है ना, सामंजस्य डेवलप हो गया है उनके बीच में, है ना। तो सहिष्णु एवं सामंजस्य है हम हमारे उसमें समाज में, है ना।
और, और पांचवा है अनुशासन, है ना। हमारे समाज में हर, चाहे वो धार्मिक रूप से हो, चाहे वो किसी कानूनी रूप से हो, चाहे वो कानून हो, चाहे वो धर्म हो, किसी भी तरह से हमारे देश में एक अनुशासन बना दिया गया, एक नियम बना दिया गया कि उसी नियम के आधार पर हम चलेंगे, तो वो अनुशासन हर तरीके से लगाया गया है। छठवां है संयुक्त परिवार की परंपरा। हालांकि ये अब के आधुनिक दौर में है ना, अब ये थोड़ा कम होने लगा है, लेकिन हमारे जो हमारे भारतीय संस्कृति की जो परंपरागत विशेषता है उसमें संयुक्त परिवार की परंपरा हमेशा से रही है। तो इस प्रकार हमारा होता है फाइव मार्क्स का दूसरा क्वेश्चन। अब हम चलते हैं फाइव मार्क्स के तीसरे क्वेश्चन पर। सामाजिक समरसता को समझाते हुए इसके घटकों को स्पष्ट करें। हमें क्या करना था, सामाजिक समरसता को समझाना था और इसके घटकों को स्पष्ट करना था। तो हम समझाएंगे पहला सामाजिक समरसता का संक्षिप्त अर्थ, है ना, सामाजिक समानता है। सामाजिक समरसता मतलब सामाजिक समानता होता है। व्यापक अर्थों में, व्यापक अर्थों में क्या होता है, व्यापक अर्थों में जातिगत भेदभाव का उन्मूलन कर लोगों को आपसी प्रेम सौहार्द बढ़ाना एवं समाज के सभी वर्गों एवं वर्णों में एकता स्थापित करना, है ना। व्यापक अर्थों में क्या है, जातिगत जो भेदभाव है उसका उन्मूलन कर देना है और आपसी प्रेम, है ना, सौहार्द बढ़ाना है एवं समाज के सभी वर्गों एवं वर्णों में एकता स्थापित करना सामाजिक समरसता कहलाती है, है ना। तो इस प्रकार से हमने सामाजिक समरसता को समझा दिया। अब हम इसके जो क्वेश्चन का दूसरा क्वेश्चन था इसके घटक स्पष्ट करें, तो घटक ये लिखे हुए हैं, है ना। तो घटक क्या है, ये एक सामाजिक आंदोलन है, है ना। सामाजिक आंदोलन ही करना पड़ेगा, सबको समानता दिलाना है तो, है ना। जाति, जाति से ऊपर हमको करना है कि जाति जो है उसका उन्मूलन करना है, जाति प्रथा का, है ना। तो वो एक आंदोलन के रूप में ही होगा, है ना। तो ये आंदोलन हो गया। अद्वैत सिद्धांत पर आधारित है, है ना। अद्वैत सिद्धांत पर आधारित है, विस्तार एवं संस्कार, है ना। और समरसता की अंतर्वस्तु, है ना। समरसता की अंतर्वस्तु, समरसता के अंदर जो भी वस्तुएं आती हैं ना, जो भी उसके विचार आते हैं, अवधारणा आती है, तो उसके अंतर्वस्तु हो गई। तो इसलिए हमारे हुए घटक और ये हमारा हो गया सामाजिक समरसता को समझाती है, इसके घटकों को स्पष्ट करें। इस क्वेश्चन को इस, इस प्रकार से लिखा जा सकता है और ये एक मॉडल आंसर के रूप में लिखा जा सकता है, है ना। अगर आप इसको कॉपी में लिखते हैं तो आ, मतलब ये क्लियर है कि आपको जितना आप लिखेंगे उससे ज़्यादा इसमें मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि हम जब कॉपी लिखते हैं तो हमारा दिमाग बहुत ही सामान्य चलता है, है ना। कभी-कभी क्या होता है कि हम इतना ज़्यादा अच्छे से नहीं लिख पाते हैं, है ना। तो इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको ज़रूर ही फ़ायदा दिला सकती हैं। अब हम चलते हैं इलेवन मार्क्स का जो क्वेश्चन था उस पर। तो इलेवन मार्क्स के क्वेश्चन में आया था सभ्यता एवं संस्कृति को समझाते हुए इनके मध्य अंतर प्रस्तुत करें, है ना। तो हमने लिखा है पहले आ, कि टाइलर के अनुसार, है ना, टाइलर जो है एक समाजशास्त्री हैं, तो उनके अनुसार एक वैज्ञानिक जो है उनके अनुसार जो है उन्होंने क्या कहा, हम कभी भी जब इलेवन मार्क्स के क्वेश्चन को लिखें कहीं भी, है ना, कोई भी सब्जेक्ट में, तो पहले उसमें इंट्रो लिखें, है ना, इंट्रो ज़रूर से ज़रूर ही लिखें, है ना, उसके बिना क्वेश्चन का आंसर जो है वो अधूरा लगता है। और बॉडी लिखें, उसकी जो क्वेश्चन पूछा गया है ना, जो क्वेश्चन जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उसको हमें उसको हम अपनी भाषा में बॉडी कह देते हैं ना कि बॉडी है, तो उसको हमें लिखना है। जितने जितने भागों में उसने पूछा उतने भागों में लिखना है। कभी-कभी क्वेश्चन जो होता है वो तीन चार चीज़ें उसमें पूछ लेता है, तो तीन चार चीज़ों को ही हमें बराबर बराबर मात्रा में लिखते जाना है, है ना। और तीसरी चीज़ हमें लिखना है कंक्लूजन, है ना, कंक्लूजन लिखना है लास्ट में कि इसका निष्कर्ष क्या होगा। तो आ, हम कभी आ, अगर समाजशास्त्र जैसे विषय हैं तो उसमें हम समाजशास्त्रियों के अनुसार उठा सकते हैं, है ना। उन्होंने क्या कहा, उन उनकी क्या उनका क्या कहना था, उससे उठा सकते हैं। तो हमने लिखा टाइलर के अनुसार सभ्यता मानव जाति का वह विकसित रूप है जिसमें उच्च श्रेणी के व्यक्तिक एवं सामाजिक संगठन पाए जाते हैं। उच्च श्रेणी के व्यक्तिक एवं सामाजिक संगठन पाए जाते हैं। उन्होंने ये सभ्यता को परिभाषित किया है ना। वही संस्कृति, कला और उपकरणों में जाहिर परंपरागत ज्ञान का वह संगठित रूप है जो परंपरा के द्वारा संरक्षित होकर मानव समूह की विशेषता बन जाता है, है ना। मतलब कुल मिला के ऐसा कह सकते हैं कि संस्कृति जो है वो परंपरागत है ना, परंपरा से रिलेटेड हो सकती है ना। हमारी संस हमारी संस्कृति कला है ना, परंपरा से रिलेटेड हो सकती है। लेकिन जो सभ्यता है वो मानव जाति की विकसित अवस्था है, है ना, विकसित अवस्था जिसमें उच्च श्रेणी के व्यक्ति एवं सामाजिक संगठन पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से हमने संस्कृति एवं सभ्यता को समझा दिया है ना। अब जो पूछा गया था कि इसमें अंतर लिखिए, है ना, तो मैं जैसे पहले भी आपको पहले क्वेश्चन में भी बताया था कि जब भी हम अंतर लिखते हैं तो चाहे हमसे कितने भी अंतर कितने ही अंतर पूछे गए हों, हम उसको आधार बनाकर ही लिखेंगे, आधार बनाएंगे। और सभ्यता एवं संस्कृति में पूछा गया तो सभ्यता एवं संस्कृति लिखेंगे, जैसा कि आपको सामने दिख रहा है ना। तो इस प्रकार से हमने लिखा, आधार में हमने कुछ लिखा प्रसार, है ना, जैसे हमने लिखा प्रसार, तो सभ्यता का प्रसार चारों ओर होता है, है ना। सभ्यता का प्रसार कहाँ होता है? चारों ओर होता है, मतलब हर जगह, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता है ना, सिंधु घाटी सभ्यता, तो उसका प्रसार उसका प्रसार जो था वो उत्तर भारत में था, है ना। उत्तर भारत अभी तो धीरे धीरे दक्षिण भारत में भी उसके चीज़ें मिलती जा रही हैं ना। उत्तर भारत में था, उत्तर पश्चिमी भारत में था, तो उस टाइम पे उसका विस्तार जो रहता है वो चारों ओर होता है, है ना। भौतिक रूप से भी होता है और सांस्कृतिक रूप से भी होता है, मतलब उसकी संस्कृति परंपरा सब उस उसमें भी होता है उसका सभ्यता का विस्तार, है ना। संस्कृति का प्रसार केवल एक दिशा में होता है, मतलब ये वैचारिक दिशा में होती है, वैचारिक दिशा में होती है, है ना। वह हमारे विचार होते हैं, हमारे नियम कानून, ये सब होता है संस्कृति, है ना। तो इसका प्रसार किसका, सभ्यता का प्रसार चारों ओर होता है और संस्कृति का विचार केवल एक दिशा में होता है। और दूसरा है प्रकृति, तो गहराई का अभाव होता है, इसमें गहराई का अभाव होता है और इसमें सरलता का अभाव होता है। मतलब कि ये है कि जो सभ्यता होती है, है ना, वो भौतिक चीज़ों पर रिलेटेड होती है, भौतिक चीज़ों से रिलेटेड होती है, मतलब वो विचार से, उसमें विचार इतने गहराई से नहीं गए होते हैं, सभ्यता में विचार इतने गहराई तक नहीं गए होते हैं मानवीय समुदाय में, है ना। लेकिन जो संस्कृति होती है उसमें सरलता का अभाव होता है, मतलब उसमें एक मतलब क्लिष्टता ज़्यादा होती है। क्लिष्टता उसके नियम कानून परंपराएं, है ना, और रीति रिवाज उसके ज़्यादा क्लिष्ट होते हैं, थोड़ा सा उसमें कठिन होते हैं। तो इसमें बोला जा सकता है कि सरलता का अभाव होता है, है ना। और तीसरा हमारा जो पॉइंट है मूल्यांकन, है ना। तो सभ्यता का मूल्यांकन किया जा सकता है, जैसे कि हम आ, हमारे यहाँ कौन सभ्यता थी, हमारे यहाँ सिंधु घाटी सभ्यता थी, उसका मूल्यांकन हम कर सकते हैं कि आ, उसमें जो भौतिक चीज़ें मिली हुई हैं, है ना, भौतिक चीज़ें जो मिली हुई हैं, जो भी खुदाई के अनुसार घर और नालियाँ जो भी उस, उसकी विशेषताएं थी वो मिली हुई, तो उससे हम उसका मूल्यांकन कर सकते हैं कि वहाँ लोग कैसे रहे होंगे, है ना, वो आ, कैसे चलता रहा होगा, किस स्तर के लोग रहे होंगे, है ना, तो ये मूल्यांकन किया जा सकता है। लेकिन जो संस्कृति है उससे मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है, है ना, सरलता से नहीं किया जा सकता है क्योंकि वो भौतिक रूप से प्रेजेंट नहीं होता है। संस्कृति जो होता है वो भौतिक रूप से प्रेजेंट नहीं होती, वो सिर्फ विचार में होती है। तो हम पलट करके फिर से एक्चुअल में क्या विचार थे हम वो नहीं जान सकते हैं। हालांकि हम ये जान सकते हैं कि हाँ लगभग जो वेद पुराण ये सब में दिया हुआ है, है ना, जो किताबें दी हुई इससे जान सकते हैं, पर हम एक्चुअल में वो लोग क्या सोचते थे हम ये नहीं जान सकते हैं क्योंकि उसके प्रमाण जो है वो भौतिक रूप से उपलब्ध नहीं होते हैं, है ना, इतने ज़्यादा मन अपेक्षाकृत मैं बता रही हूँ, है ना, अपेक्षाकृत नहीं उपलब्ध होते हैं। मानसिक लगाव, मानसिक लगाव सभ्यता में नहीं होता है, सभ्यता में नहीं होता है मानसिक लगाव, है ना, ये विचार से संबंधित नहीं है। लेकिन संस्कृति में क्या होता है, मानसिक लगाव होता है, है ना। परिवर्तन, इसका परिवर्तन रेखीय होता है और इसका चक्रीय होता है। मतलब कि इस चक्रीय होता है कि मतलब परिवर्तन हुआ, है ना, फिर थोड़ा परिवर्तन हुआ, फिर परिवर्तन हुआ, मतलब कोई संस्कृति थी वो परिवर्तित हो होकर फिर फिर परिवर्तित हुई, फिर उसी संस्कृति में फिर से आ गए, है ना, ये चक्रीय होता है। लेकिन इसका रेखीय होता है, एक बार परिवर्तन हुआ तो फिर दोबारा उसमें नहीं जा सकते हैं। मतलब जैसा कि सभ्यता, मैं फिर से वही एग्जाम्पल समझा रही हूँ हड़प्पा सभ्यता का, है ना, कि सिंधु घाटी सभ्यता में परिवर्तन हुआ, है ना, जिस वजह से उसका पतन हुआ था, अभी वो क्लियर नहीं है, अलग अलग वैज्ञानिकों का अलग अलग मत है, लेकिन हाँ, परिवर्तन तो हुआ है, है ना। तो परिवर्तन है तो दोबारा हम सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं जा सकते हैं, है ना, उसकी सभ्यता में नहीं जा सकते, लेकिन संस्कृति की जा सकती है, है ना। जैसे कि सोलह सोलह संस्कार जो अपनाए जाते हैं वो अभी भी अपनाए जाते हैं ना, तो वो उसका चक्रीय हो जाता है परिवर्तन, है ना। संबंध, इसका संबंध शारीरिक सुख को प्रदान करने के लिए है, है ना। जो सभ्यता का संबंध है वो शारीरिक सुख को प्रदान करने से है। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में इतनी सारी चीज़ें जो हमें भौतिक रूप से मिली तो अल्टीमेट रूप से सुख प्रदान करती थी, है ना, और उनके तकनीकी रूप से उच्चता को समझाती थी, है ना। और संस्कृति होती है मानसिक एवं आध्यात्मिक सुख प्रदान करने से है। संस्कृति मानसिक एवं आध्यात्मिक सुख प्रदान करती है, है ना। ये हमारा हुआ अगला अगला जो होता है अंतर। अब दूसरा अंतर क्या है, सातवां, अवस्था।
अवस्था, है ना, सभ्यता मूर्त अवस्था में होती है। सभ्यता को हम देख सकते हैं, है ना, जैसे कि फिर से मैं वही एग्जांपल लूँगी, वही नहीं चलिए बदलते हैं, हैं। तो जैसे कि मेसोपोटामिया, है ना, मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया के साक्ष्य भी उपलब्ध हैं, है ना, तो हम उसे देख सकते हैं, देख सकते हैं, छू सकते हैं कि हाँ ये सभ्यता थी, है ना। लेकिन संस्कृति अमूर्त अवस्था में होती है, ये वैचारिक में होती है, परंपरा में होती है ना, रीति रिवाजों में होती है, तो ये अमूर्त होती हैं, है ना। तो ये हमारा, ये हमारा हुआ सातवां अंतर। हम चलते हैं आठवें अंतर में। संबंध, भौतिक अवस्था वस्तुओं से जिसमें परिवर्तन एवं सुधार करना सरल होता है। इसका संबंध भौतिक अवस्था से है, वस्तुओं से है, है ना, जो उसमें वस्तुएं यूज़ की जाती थी, भौतिक अवस्था क्या यूज़ की जाती थी ना, भौतिक रूप से जो भी वस्तुएं यूज़ की जाती थी, तो उसमें परिवर्तन संभव है और थोड़ा सरल भी है, है ना, परिवर्तन और सुधार करना संभव है। लेकिन जो संस्कृति होती है इसका संबंध मान, मानव के विचारों से है, मानव के विचार, विचारों से है और आंतरिक गुणों से होता है, है ना, उसके विचार से होता है, मतलब वो विचार में हमारे जब मन में वो चीज़ बैठी होती है, है ना, और जब आंतरिक गुणों से होता है तो उसमें परिवर्तन या सुधार करना अपेक्षाकृत कठिन हो जाता है, है ना। अगर चीज़ भौतिक रूप से होती है तो उसमें जो परिवर्तन है ना तो वो जल्दी हो जाता है, लेकिन अगर वो चीज़ वैचारिक रूप में होती है तो उसमें परिवर्तन करना काफ़ी कठिन होता है। जैसे कि जाति प्रथा, जाति प्रथा कब आई थी, मतलब वो तो उत्तर वैदिक काल में आई थी, है ना, उत्तर वैदिक काल में, लेकिन वो अभी चल रही है, है ना, वो अब कुरीति बन गई है, तो अब भी चल रही है, तो वो क्या है, वो वैचारिक, वैचारिक रूप में है, इसलिए वो उसमें परिवर्तन करना आ, क्या है, थोड़ा कठिन है। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता में जो चीज़ें थी, है ना, जो नाली क्या बोलते हैं उसका जो भी सिस्टम था, ड्रेनेज सिस्टम वगैरह, है ना, तो वो, वो जो है वो परिवर्तित किया जा सकता है, वो परिवर्तित हुआ है ना, फिर काफ़ी परिवर्तन हो गया, वो उस तरह का आज है ही नहीं, है ना। हालांकि लाने की कोशिश की जाती है लेकिन उस तरह का नहीं है, है ना, तो उसमें परिवर्तन करना आसान है, इसमें आसान नहीं है, है ना। अब जो हमारा नौवां था, सभ्यता को साधन के रूप में माना गया है, है ना, ये एक साधन के रूप में है, जबकि संस्कृति को साध्य के रूप में माना गया है। संस्कृति को साध्य के रूप में माना गया है और सभ्यता को साधन के रूप में माना गया है, है ना। और लास्ट में उसका कंक्लूजन लिखेंगे, सभ्यता एवं संस्कृति में उपरोक्त अंतर होता है। इससे अच्छा भी आप कंक्लूजन लिख सकते थे, एक्चुअली मेरे पास जगह नहीं थी, है ना, लिखने के लिए जगह नहीं थी, तो इसमें नहीं लिखा गया है, पर इससे भी अच्छा कंक्लूजन लिखा जा सकता है, है ना, तो आप चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे हुए आज के Day 50 के डेली मेंस आंसर्स, है ना, मॉडल वाले। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे ज़रूर लाइक कर दें, है ना, और आ, जो भी आप कहना चाहते हैं कि इसमें जो भी डिमांड हो कि आपको कुछ समझ में नहीं आया है या फिर आप कुछ कुछ भी कहना चाहते हो, वो कमेंट बॉक्स में आप लिख कर कह सकते हैं, है ना, कमेंट बॉक्स पे लिखें। और अगर आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं, इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं ना, रोज़ाना के क्वेश्चन लेना चाहते हैं, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करें, है ना। वहाँ से आपको इन इन क्वेश्चंस की, इन आंसर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी। और इसके अलावा भी कई चीज़ें वहाँ से शेयर होती हैं, जैसे नोट्स वगैरह भी, है ना। MPPSC के जो अभी नया सिलेबस आया है उस पर आधारित नोट्स अलग-अलग यूनिट के अलग-अलग बनाए गए हैं, तो वहाँ से आप नोट्स भी ले सकते हैं। और कुछ ही दिनों में हमारा 2000 क्वेश्चन, 2000 क्वेश्चन की एक बुकलेट आने वाली है, है ना। सभी आंसर्स 2000 लगभग उसमें आंसर्स हैं, क्वेश्चन आंसर हैं MPPSC के इम्पोर्टेंट, है ना, मॉडल क्वेश्चन आंसर है, तो वो भी आप ले सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं, कुछ ही दिनों में आने वाला है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। अब फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए।